Welcome to sagarbinge. दोस्तों, इस वीडियो में मैंने general knowledge के अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों को सम्मिलित किया है, जो कि पिछली कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं और ये प्रश्न आने वाली परीक्षाओं में पूछे जाने की पूरी गारंटी है। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब वाली बटन को क्रैक कर दो। पहला क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन कह रहा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? Option A, A O Hume, B W C Banerjee, C Dadabhai Naoroji, D इनमें से कोई नहीं। इसके राइट आंसर की बात कर लेते हैं तो सही जवाब है डब्ल्यू सी बैनर्जी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, भारत में जीएसटी कब लागू किया गया था? 1 जनवरी 2017, 1 अप्रैल 2017, 1 मार्च 2017, 1 जुलाई 2017। इसका सही जवाब है 1 जुलाई 2017। अगला प्रश्न कह रहा है कि प्रसिद्ध चरकुला नृत्य संबंधित है। ये प्रश्न यूपीपीसीएस 2007, 2011, 2013 में पूछा गया प्रश्न है। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए अवध से, ऑप्शन बी बुंदेलखंड से, ऑप्शन सी ब्रजभूमि से, ऑप्शन डी रुहेलखंड से। इस प्रश्न का सही जवाब है ब्रजभूमि से। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, कह रहा है कि चित्रकारी किसके शासनकाल के दौरान उच्चतम स्तर पर पहुंची? अकबर, शाह आलम, जहांगीर या औरंगजेब। इसका राइट आंसर है जहांगीर। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस तिथि को भारतीय संविधान लागू किया गया था? ऑप्शन ए 26 जनवरी 1950, ऑप्शन बी 26 जनवरी 1949, ऑप्शन सी 26 नवंबर 1949, ऑप्शन डी 31 दिसंबर 1949। सही जवाब है 26 जनवरी 1950। अगला क्वेश्चन कह रहा है भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? शिमसा जलप्रपात, होगेनक्कल जलप्रपात, कोटासलम जलप्रपात या जोग जलप्रपात। इसका आंसर है ऑप्शन डी जोग जलप्रपात। इन प्रश्नों को करने के बाद लास्ट में आपका कितने सही कर पाए या कहे आपका क्या स्कोर रहा उसे कमेंट बॉक्स में शेयर करके जरूर बताना। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न ये रहा, भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण निम्न में से किस नदी पर किया गया है? गोदावरी, कावेरी, दामोदर या कोयना। इसका सही जवाब है दामोदर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यह रहा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कह रहा है उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है। यूपीपीसीएस 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। ऑप्शन ए घाघरा नदी पर, ऑप्शन बी बेतवा नदी पर, ऑप्शन सी सोन नदी पर, ऑप्शन डी चंबल नदी पर।
इसका सही जवाब है बेतवा नदी पर। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है, भारत के सुदूर पूर्व में कौन सा देश भारत के साथ सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? चीन, म्यांमार, थाईलैंड या वियतनाम। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है म्यांमार। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ है? नेपाल, पाकिस्तान, चीन, बांग्लादेश। इसका उत्तर है बांग्लादेश। दोस्तों ये प्रश्न अगर आपको बढ़िया लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और वीडियो को और भी दोस्तों को शेयर कर देना। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? झारखंड, राजस्थान, उड़ीसा या तमिलनाडु। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number C Orissa. Next प्रश्न कह रहा है कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में, आंध्र प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में या असम में। सही जवाब है उत्तराखंड। ये वो प्रश्न है जो कि बार बार एग्जाम और लगभग सभी प्रकार की परीक्षा में पूछा जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, भारत में सबसे लंबी सिंचाई नहर है? सरहिंद नहर, यमुना नहर, इंदिरा गांधी नहर या पूर्वी कोसी नहर। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी इंदिरा गांधी नहर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बीसीजी टीके में सी शब्द का अर्थ है। Option A cough, option B calumet, option C chlorine, option D इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है ऑप्शन बी कैलमेट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न ये रहा, भारत में श्वेत क्रांति के जनक माने जाते हैं। Option A doctor V Kurien, option B S H Rao, option C S K Bhardwaj, option D Morarji Desai. इस प्रश्न का राइट आंसर है option A doctor V Kurien. Next प्रश्न कह रहा है, शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? दिल्ली, आगरा, सासाराम या लाहौर। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी सासाराम। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित यूरोपियनों में से कौन सा एक स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आए? ऑप्शन है option A Dutch, option B English, option C फ्रांसीसी, ऑप्शन डी पुर्तगाली। इसका सही जवाब है फ्रांसीसी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन कह रहा है कि राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है, यह निम्नलिखित में से किनसे संबंधित है? Option A Dhyanchand, option B Milkha Singh, option C Dalip Singh, option D C K Naidu.
इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन ए ध्यानचंद। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन यह रहा। क्वेश्चन कह रहा है कि रैमन मैग्सेसे पुरस्कार कौन सी संस्था देती है? ऑप्शन ए विश्व खाद्य संगठन, ऑप्शन बी भारत सरकार, ऑप्शन सी फिलीपींस सरकार, ऑप्शन डी यूनेस्को। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी फिलीपींस सरकार। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन यह रहा। क्वेश्चन कह रहा है कि मिजोरम राज्य की राजधानी है इम्फाल, अगरतला, आइजोल, कोहिमा। इस प्रश्न का आंसर है ऑप्शन सी आइजोल। तो फ्रेंड्स, ये थे general knowledge के वो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो कि पिछले कई एग्जाम में पूछे गए हैं। इन प्रश्नों को आप अच्छे से तैयार कर लो क्योंकि ये प्रश्न आगे आने वाली परीक्षा में जरूर पूछे जाएंगे। ऐसे ही और महत्वपूर्ण प्रश्नों को जानने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट video में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।